तो कैसे हो दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्ता शिष्टिवारी और आज की वीडियो में मैं देने वाला हूँ सोनी के S500RF का फुल रिव्यूँ जी हाँ एक ऐसा हूम थियेटर जिसका साउंड सुनके आप मंत्र मुगध हो जाएंगे क्योंकि इसमें दिया है Dolby Atmos का सपोर्ट तो चलिए वीडियो को पूरा देख लेते हैं और जान लेते हैं कुछ इसके बेसिक फीचर्स वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देए और चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देए क्योंकि ऐसे वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ तो चलिए दोस्तों लेट्स केट स्टारेड यह है मेरा सोनी का होम थियेटर जिसको आज से ठीक एक साल पहले मैंने 32,000 में खरीदा था जिसका मॉडल नंबर है सोनी HTS 500 RF इसमें आपको 5.1 चैनल मिल जाते हैं Dolby Digital Technology के साथ तो दोस्तों इस पूरे सिस्टम में आपको मिलता है एक लार्ज वूफर एक थ्री स्पीकर्स वाला साउंड बार और दो सुराउंड साउंड स्पीकर साथ ही में आपको मिलता है एक रिमोट और एक HDMI केबल जिसे आप टीवी में लगा कर भी इस साउंड सिस्टम का मजा ले सकते हैं चैनली सबसे पहले बात कर लेते हैं इस त्री स्पीकर्स वाले साउंड बार इसमें आपको मिल जाता है front left speaker, center speaker and right speaker और साथ ही आपने नोटिस किया होगा कि इसमें एक left twitter भी दिया हुआ है साथ ही में आपको right twitter दिया है जो कि आपको extra treble produce करके देगा अब बात करते हैं इन rear speakers की तो आपको ये मिल जाता है left rear surround speaker आप इसमें देख सकते हैं यहां पर आपको लिखा भी हुआ है और साथ ही में आपको मिलता है right surround channel that is right rear speaker okay अब बात करते हैं इस large woofer की इसके top पर आपको मिल जाता है sony का branding और कुछ useful buttons and front में आपको देख सकते हैं USB support मिल जाता है और ये large speaker मिल जाता है जो की आपको बहुत ही अच्छा base produce करके देता है यहां से आपको air pass करने का option और के back side में आपको मिलते हैं various input plug-in के options यहां पर आप देख सकते हैं center में आपको दिया हुआ है यह कुछ information जिसमें की sony का logo है और उसका model number दिया हुआ है और ये made in china है तो चलिए हम अब इसके inputs के बारे में देख लेते हैं तो हर एक input की अपनी color coding दी गई है यह जो three inputs के option दिये हुए है यह इस बार के लिए है जो three speakers वाला बार है यह उसके लिए दिये हुए है बाकी जो यह दो दिये हुए है यह surround channel के लिए है तो आप यह देख सकते हैं यहां पे साफ लिखा भी हुआ है कि यह front right है इसका मतलब red वाला जो है आपको वायर red वाले input में लगाना है similarly आपको left वाला left left input में लगाना है ठीक है तो हर एक speaker की अपनी color coding है मैं आपको वायर दिखा देता हूं इसका तो यह आप वायर भी देख सकते हैं और इसको बहुत ही easy होता है इसमें plug-in करना आपको green वाला जैसे है यह center speakers का है तो आप इसको easily ऐसे लगा सकते हैं ठीक है यह आपका sound bar का connection हो चुका है ओके similarly आप देख सकते हैं कि यह है आपके rear speakers so rear right इसको आप ऐसे लगा दीजिए और यह हो गया आपका rear left speakers के बाद आप देख सकते हैं यहां पे various inputs के option मिल जाते हैं जैसे IR repeater हो गया optical TV in हो गया HDMI ARC का cable का option मिल गया आपको analog in मिल गया यह जो IR repeater है इसका काफी बड़ा रोल होता है जैसे कि आपको यह sound bar है आपके TV के signal को अगर block करता है तो उसके लिए यह extra wire दिया हुआ है जो कि आपको signal पहुंचाएगा साथ में आपको यह optical TV in मिल जाता है जिसे कि आप इस sound woofer को connect कर सकते हैं HDMI ARC cable जो है इस box में आपको मिलता है जो की high quality of sound जो है आपको टीवी के थरूँ इस sound box में हो जाता है यहां पे कुछ information मिल जाती है जैसे HDMI की branding है Dolby digital audio DTS digital surround sound जोस्तों एक चीज़ और मैं बताना चाहूंगा कि जो rear speakers है इसमें काफी लंबी wire दे रखी है यह up to 10 to 20 meters हो सकती है झाल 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 दोस्तों बात कर लेते हैं इस remote की remote में आपको यह top पे यह power option मिल जाता है यह input option मिल जाता है और यह जो option है वो sound के लिए दिये गये हैं आप different types of sound इसमें सकते हैं जैसे की auto surround, standard, cinema, music, voice, night sound night sound जिसी आप on करते हैं तो आपको जो bass है वो कम हो जाता है और जो thump है वो बाहर room के नहीं जाता है तो काफी अच्छा sound मिलता है इसमें और यह volume का आपको button मिल जाता है यह subwoofer का sound है जिसे की आप up to 12 तक set कर सकते हैं आप इसको subwoofer का sound जो है वो कम भी कर सकते हैं ठीक है तो यह maximum 12 तक जाता है और आपको यह मिल जाता है mute का option हम देख सकते है mute, unmute कर सकते हैं और यह menu है menu में आप level 1 है जिसके बाद आप यह इंटर कर सकते हैं इसमें देखिए surround left और यह 6.0 का sound का system मिल जाता है आपको यह next and previous यह गाने change करने के लिए है इसे आप back बैक जा सकते हैं इसमें ठीक है सो यह डीमर का जो option है वो जो front पे information दी गई है उसको बढ़ाने खटाने के लिए है जैसे कि आप देख सकते हैं यह dark है और यह off हो गया और यह आप प्राइट भी कर सकते हैं इसको कि आपढ़ने आप आपढ़ने के लिए च्राइब जिस्वारा, कि आप दूच्छरा मुटत कर लें आप दो बढ़ मुटत कर दूचरा है भीमर कैने के लिए है गाने का प्राइब है जिस तो वापिस से आते हैं इस त्री स्पीकर्स वाले साउंड बार की तरफ और यहां पे टॉप में कुछ इंफोर्मिशन दी हुई है जैसे कि यह जो होम थीटर है वो थाउजन वाट का है 5.1 चैनल है इसमें और कॉंपक्त रीर स्पीकर्स आपको दिये गए हैं और इसमें आपको यह वेरियस आप्शन मिल जाते हैं कनेक्ट करने के HDMI ARC Bluetooth USB इंपूट तो आप मुझे कमेंट करके बताईए कि यह हूम थीटर आपको कैसा लगा अगर मेरी बात करें तो पिछले एक साल से मैं इसे यूज कर रहा हूँ और मैं इसे काफी सैटिसफाइड हूँ अगर आपको इसकी पूरी डिटेल्स चाहिए तो मैं आपको Amazon का link description box में दे दूँगा वहाँ पे आप इसकी technical details दे सकते हैं और यह sound box मैं तो चाहता हूँ कि आप इसे जरूर purchase करें अगर आप real में Dolby Digital True Surround Sound का experience लेना चाहते हैं तो झाहते हैं तो झाल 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 झाल